किडनी खराब होने से पहले ही हमारे शरीर में दिख रहा है ये संकेत। अगर आपके शरीर में भी ऐसा कुछ हो रहा है तो सतर्क हो जाइए, तैयार हो जाइए, हो रही है किडनी डैमेज। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ है। जी हाँ दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि प्रत्येक मानव शरीर में दो किडनियाँ होती हैं जो मुख्य रूप से यूरिया, क्रिएटिनिन, एसिड आदि अपशिष्ट पदार्थों को छानने के लिए जिम्मेदार होती हैं। लाखों लोग किडनी की कई तरह की बीमारियों के साथ रह रहे हैं और उनमें से ज़्यादातर लोगों को इसके बारे में अंदाज़ा भी नहीं है। किडनी की बीमारी के कई लक्षण होते हैं, लेकिन कभी कभी लोग उन्हें अनदेखा कर देते हैं या फिर अन्य स्थितियों के लिए जिम्मेदार ठहरा देते हैं। किडनी हमारे शरीर का सबसे ज़रूरी हिस्सा होता है। यह मुख्य रूप से यूरिया, क्रिएटिनिन और नाइट्रोयुक्त वेस्ट मटेरियल से ब्लड को फिल्टरिंग करने के लिए जिम्मेदार होते हैं। ये सभी टॉक्सिन्स हमारे ब्लडर में जाते हैं और पेशाब करते समय बाहर निकल जाते हैं। लाखों लोग किडनी की कई तरह की बीमारियों के साथ रह रहे हैं और उनमें से ज़्यादातर लोगों को इसका अंदाज़ा भी नहीं है। यही वजह है कि किडनी को एक अक्सर साइलेंट किलर के रूप में जाना जाता है। इसलिए समय रहते अगर हम इन लक्षणों को जान लेते हैं, पहचान लेते हैं जो हमारे शरीर में दिखाई देते हैं, तो हम इससे बच सकते हैं। लेकिन इसे जानने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट करें।
नंबर एक, जी हाँ दोस्तों, इसमें आंखों के आसपास सूजन दिखाई देने लगती है जो कोशिकाओं या ऊतकों में तरल पदार्थों के संचय के कारण होता है। यह गुर्दे की बीमारी की शुरुआती लक्षणों में से एक है। यह उन व्यक्तियों में विशेष रूप से दिखाई देता है जिनमें गुर्दे के माध्यम से काफ़ी मात्रा में प्रोटीन का रिसाव होता है। नंबर दो, जी हाँ दोस्तों, किडनी की खराबी में सबसे पहले पेशाब संबंधी बदलाव नजर आते हैं, जैसे पेशाब का रंग बदल जाना, मात्रा में कमी आना, ज़्यादा से सामान्य से ज़्यादा पेशाब आना, पेशाब में जलन, पेशाब में खून या पस आना और गंभीर स्थिति में पेशाब आना बिल्कुल बंद हो जाता है। नंबर तीन, दोस्तों गुर्दे की बीमारी का एक सामान्य लक्षण है शुरुआत में थकावट का होना। जैसे जैसे गुर्दे की बीमारी बढ़ती जाती है यह लक्षण और अधिक स्पष्ट होता जाता है। सामान्य की दिनों में तुलना में, जैसे सामान्य के दिनों में आप थकते हैं उससे ज़्यादा, उससे अधिक तुलना में आप ज़्यादा से ज़्यादा थकान महसूस करेंगे और आपको कमजोरी महसूस होगी। नंबर चार, जी हाँ दोस्तों, शरीर में पीलापन किडनी के खराबी के शुरुआती लक्षण है।
अगर उपचार में एनीमिया ठीक नहीं हो रहा है तो यह किडनी की खराबी का कन्फर्म संकेत हो सकता है। नंबर पाँच, भूख में कमी। जी हाँ दोस्तों, भूख में कमी यूरिया क्रिएटिनिन एसिड जैसे विषाक्त पदार्थों के जमा होने से व्यक्ति की भूख में कमी आने लगती है। इसके अलावा जैसे जैसे गुर्दे की बीमारी बढ़ती जाती है, रोगी के स्वाद में बदलाव होता जाता है, जिसे अक्सर रोगियों द्वारा धात के रूप में बताया जाता है। यदि किसी भी दिन में किसी भी समय बिना कुछ खाए पिए पेट भरे होने का एहसास हो तो आपके दिमाग में खतरे की घंटी बजनी चाहिए और आपको किडनी की जांच जरूर करानी चाहिए।